हाँ सो welcome back guys मेरा नाम इमरान है और आज के इस मेक Knowledge Free कैंपेन में हम देखेंगे कि इस jiofi के default factory network user ID और पासवर्ड हम कैसे चेंज कर सकते हैं। जब आपको ये jiofi आता है तो आपको पता होगा कि लाइक इस jiofi का जो ओरिजिनल एस एस I D और जो उसका नाम है यहाँ पे आपको दिखाई देता है और इसी के साथ आप कनेक्ट करते हो, राइट। लाइक आप जब अपना नेटवर्क खोजते हो तो आपको ये नेटवर्क नेम कहीं ना कहीं दिखाई देता होगा और ये पासवर्ड आप एंटर करते हो। लेकिन मेरे को ये चेंज करना है तो मैं कैसे चेंज करूँ? तो यहाँ पे ही आपको देखा जाए, देख देख पाओगे आप कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि इसका एडमिन कंसोल क्या है, jiofi dot local dot H T M L. तो आपको यहाँ पे जाना है और ये यूज़र आईडी और पासवर्ड यानी एडमिनिस्ट्रेटर और एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो एंटर करना है। तो ठीक है, मैं इसको एक काम करता हूँ, मैं इसको लाइक रन करता हूँ। फ़िलहाल तो लाइक इसी आईडी से मुझे एंटर करना होगा। लाइक हमें दिखाई देगा jiofi F two और समथिंग समथिंग और पासवर्ड हमें एंटर करना होगा। तो मैंने नोट करके रखा है और हालांकि डिवाइस में हम एक बार यूज़ कर चुके हैं तो सेटिंग्स याद रिटेन करता है, तो उससे हम लॉगिन कर जाएंगे। तो फ़िलहाल ये डिवाइस ऑन हो रहा है, थोड़ी देर में लाइक ये जैसे ऑन हो जाता है तो ये यहाँ पे ग्रीन सिग्नल्स यानी अब मैं इस डिवाइस को देख सकता हूँ। तो अब मैं एक काम करूँगा, अब मैं अपने इस डिवाइस पे लाइक एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं जैसे कि वाईफाई में जाता हूँ, ये बहुत ज़रूरी स्टेप है कि आपको ना केवल इसी वाईफाई नेटवर्क के साथ कनेक्ट करना है, यानी इसके नेटवर्क के साथ। आप दूसरे नेटवर्क में कनेक्ट करके इस राउटर के एडमिन कंसोल में नहीं जा सकते हैं या एडमिनिस्ट्रेटर पैनल में नहीं जा सकते हैं। तो अभी लाइक मेरे को इसी के jiofi F two में मेरे को कनेक्ट करना है। और इसका मैंने कैसे बताया था आपको, यूज़र आईडी और पासवर्ड जो था ये हमने इसी में टाइप कर दिया है। मतलब ये जो अभी है मेरे पास जो ये नेटवर्क दिखाई दे रहा है, इसका इसका यूज़र आईडी और पासवर्ड बैटरी के पीछे लिखा हुआ था, है ना। तो ठीक है, अभी हमने जैसे कि इसको कनेक्ट किया तो अब मैं इसमें वो कर सकता हूँ, या फिर मैं मैनेज राउटर यहाँ से जा सकता हूँ डायरेक्टली, या फिर jiofi dot local dot H T M L. तो दोनों तरीके हैं मेरे पास। मैं यहाँ से मैनेज राउटर से जाता हूँ, मैं क्रोम ब्राउज़र से इसको ओपन करता हूँ तो jiofi dot local dot H T M L आ गया। तो मेरे को यहाँ पे जैसे कि लॉगिन करना है। अब बैटरी के पीछे क्या लिखा हुआ था, यूज़र नेम और पासवर्ड जो है दोनों एडमिनिस्ट्रेटर हैं। तो मैं एक काम करूँगा, जस्ट मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ मेरा एक्सपीरियंस, कि जब मैं ये चीज़ ना मैं अपने सैमसंग एम थर्टी के साथ कर रहा था तो ये वेबसाइट ओपन नहीं हो रहा था। मैंने फैक्ट्री रीसेट सारा कुछ करके देखा लेकिन नहीं हो रहा था, है ना। एक मिनट, शुरुआती दौर में दोनों एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेटर ही रहता है, उसके बाद आप अपना चेंज कर सकते हैं, आपको जो चेंज कराना है। तो एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेटर I just hope कि करेक्ट है। तो ये हो गया। तो ठीक है, इसको अब हम यूज़ करेंगे। तो अभी मैं इसको एक थोड़ा सा मिनिमाइज़ करता हूँ। आपको यहाँ पे ना सेटिंग्स की तरफ जाना है, सेटिंग्स की तरफ जाना है और फिर क्योंकि आपको वाईफाई का नेटवर्क नेम और पासवर्ड चेंज करना है ना, तो आप यहाँ पे जाओगे। तो अभी आपको जैसा jiofi के साथ आपने कनेक्ट किया था, क्योंकि इसका जो डिफ़ॉल्ट फैक्ट्री सेटिंग में जो इसका एस एस I D यानी नेटवर्क नेम रहता है, वो बाय डिफ़ॉल्ट आप देखोगे कि ऐसा है लाइक jiofi एफ टू। मान के चलिए मेरे को चेंज करके ना मैं इसमें लिखना चाहता हूँ कि jiofi और फिर अमलान, ठीक है ना। और उसके बाद मैं इसको पासवर्ड अब और ये नहीं देना चाहता, उसीलिए तो हमने ट्यूटोरियल बनाया था ना। तो मैं पासवर्ड देना चाहता हूँ कि Dev one two three four five six exclamation mark, ठीक है। अब मैं इसको अप्लाई करता हूँ, it will cause restart, okay. अब देखिए अचानक लाइक मेरा वाईफाई पूरा निकल जाएगा, क्योंकि अब जाहिर सी बात है कि अब इसका अलग ही नेटवर्क है। अब ये वेबसाइट या कोई नेट मैं कुछ भी यूज़ नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि अब ये अलग नाम से इसका नेटवर्क आएगा और अलग पासवर्ड से हम इसे कनेक्ट कर पाएंगे। तो आइए करके देखते हैं। तो मैं जाऊँगा सेटिंग्स में, मैं जाऊँगा कनेक्शंस में, मैं जाऊँगा वाईफाई में, और देखेंगे आप jiofi अमलान जो हमने सेट किया वही आ रहा है। अब मैं इसमें जाऊँगा तो मुझे पासवर्ड क्या देना पड़ेगा, Dev one two three four five six exclamation mark, और मैं अब कनेक्ट कर सकता हूँ। तो अब क्योंकि हमने डिवाइस का पासवर्ड चेंज किया था इसलिए ये नया पासवर्ड है और ये कनेक्ट हो भी गया। तो अब अगर मैं चाहूँ तो फिर से मैं यहाँ पे जाके मैनेज राउटर कर सकता हूँ, फिर से मैं लॉगिन कर सकता हूँ, और फिर मैं फिर से एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेटर से जाके मैं फिर से चीज़ें बदल सकता हूँ। लेकिन अब मुझे नहीं करना। और अगर मैं कभी भूल जाता हूँ तो हमेशा याद रखना कि एक तरीका है, हमेशा आप रीसेट कर सकते हो, और ये है कि यहाँ पे डिवाइस में आप देखोगे एक रीसेट का बटन है। तो अगर आप ये रीसेट का बटन लाइक you know इसको दबा देते हो पंद्रह सेकंड के लिए, तो क्या होगा कि आपने अभी जो भी कुछ चेंजेस किए हैं वो रिवर्ट हो जाते हैं, और वो रिवर्ट होके फिर से फैक्ट्री का जो ओरिजिनल लाइक जो रहता है, यानी S S I D G O F two और पासवर्ड ये, क्योंकि अभी हमने रीसेट कर दिया, हम फिर से इससे कनेक्ट करना होगा। लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि हम कभी भी राउटर के एडमिनिस्ट्रेटर पैनल में जाके बदल सकते ही हैं। तो आज हमने जो चीज़ jiofi के साथ किया है, कुछ दिन पहले हमने डी लिंक के साथ किया था, उसके पहले हमने टी पी लिंक के साथ किया। तो इस तरीके से आप कोई भी वाईफाई राउटर के साथ ये आराम से उसके एडमिनिस्ट्रेटर पैनल में जाके आप उसको चेंज कर ही सकते हैं। तो आप करिए और हमें बताइए कि आप कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं ना। तो मैं करते रहता हूँ और लाइक मैंने सोचा कि आज इसको मैं डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊँ। तो इस ट्यूटोरियल का नाम हालांकि हम लिख रहे हैं how to change jiofi password, लेकिन it could have been very well कि how to change WiFi password. और ठीक इसी प्रकार आप कोई भी वाईफाई राउटर का पासवर्ड चेंज करते हैं, कैसे चेंज करते हैं, आप उसके एडमिन पैनल में जाते हैं। यहाँ पे एडमिन पैनल जो है लिखा ही हुआ है कि एडमिन पैनल का आईडी क्या होगा, तो आप देख सकते हैं jiofi dot local dot H T M L, वहाँ पे जाके हमने चेंज किया। लेकिन हर एक का जो बॉक्स आता है वाईफाई राउटर का, उसमें लिखा हुआ रहता है, वहाँ पे जाके आप like you know S S I D और जो उसका पासवर्ड है आप बदल सकते हो। ठीक है दोस्त, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा ट्यूटोरियल पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और हाँ, दोस्तों के साथ इस कंटेंट को ज़रूर शेयर करें और अगर आपको सही लगे तो बेल आइकॉन दबाए रखें जिससे कि आपको नोटिफिकेशंस मिले और कमेंट्स में आपके क्वेश्चंस ज़रूर दें जिससे कि हम उसको जवाब का सवाल जवाब कर सकें। कुछ थोड़े देर में मैं कोशिश करूँगा कि मैं इस डिवाइस को अनलॉक करके दिखाऊँ। फ़िलहाल हमारे पास एनीवेज ये अनलॉक jiofi पड़ा हुआ है, तो हम इसमें दूसरे सिम्स भी यूज़ करते हैं। तो कुछ लोगों ने कहा है कि इसको अनलॉक करके बताइए, तो वो भी देख लेते हैं, है ना। ओके।